Hey survey engineer, welcome to our YouTube channel Survey Society. In this video, I will discuss you Leica TS07 total station, COGO function. Intersection function में पहली वीडियो में बताया था बियरिंग टू बियरिंग में कैसे इंटरसेक्शन पॉइंट आप निकालेंगे। आज इस वीडियो में बात करेंगे डिस्टेंस टू डिस्टेंस वैल्यू देके इंटरसेक्शन पॉइंट कैसे निकालेंगे। रजिस्टर में आपको समझा देता हूँ कि ये काम कैसे करेंगे। पहले पहले रजिस्टर में समझ लीजिए, फिर मशीन में आपको दिखा देंगे। ये फर्स्ट पॉइंट है और ये सेकंड पॉइंट है। सेकंड इसके दौरान यहाँ का जो लेंथ है, सपोज ये मेरा चौदह मीटर, आपका अकॉर्डिंग कुछ भी हो सकता है। ये हो गया है दस मीटर पाँच सौ। पहले तो आप समझ लीजिए इंटरसेक्शन होता क्या है। ये जो एक लाइन और ये लाइन, इसके बीच में जो क्रॉस किया है, जो अब ये सेक्शन जो यहाँ पर जो बिंदी आ रहा है, इसी को इंटरसेक्शन बोलता है। बाय the way ये फर्स्ट पॉइंट है और सेकंड पॉइंट, इसके दौरान जो ये पॉइंट आएगा इसी का आज कैलकुलेशन करके निकलेंगे। ये मेरा फर्स्ट पॉइंट और सेकंड पॉइंट ऑलरेडी लोड है, तो फर्स्ट पॉइंट और सेकंड पॉइंट को इनपुट करके और, और डिस्टेंस देके ये इंटरसेक्शन पॉइंट का वैल्यू निकालेंगे। चलिए मशीन में दिखा देता हूँ। मशीन को प्रॉपरली बैक साइड हो जाने के बाद ऐप्स में जाइए, देन ओके करिए। फिर इसमें चार ऑप्शन है, survey, survey plus, reference element, road. तो आपको सर्वे प्लस में जाना है, पेज चेंज कर सकते हैं ये पेज ऑप्शन से, सर्वे प्लस, देन कोगो, पाँच number option COGO, then okay, then continue. पिछली वीडियो में बात किया था बेयरिंग टू बेयरिंग में कैसे इंटरसेक्शन पॉइंट निकलेंगे। आज बात करेंगे डिस्टेंस टू डिस्टेंस देके कैसे इंटरसेक्शन पॉइंट निकलेंगे। क्लियरली आप देख सकते हैं ये फर्स्ट पॉइंट और सेकंड पॉइंट, इसके बीच जो इंटरसेक्शन पॉइंट क्रिएट हो रहा है इसका वैल्यू निकालेंगे। डिस्क्रिप्शन में आप देख सकते हैं लिखा हुआ है intersection point are calculated between two points by defined distance. Continue click करिए। ऑलरेडी मेरे पास पॉइंट लोड है, अगर आपके पास लोड नहीं है तो आप मैनुअली भी इसको इंटर कर सकते हो या क्रिएट कर सकते हो। अगर आपके पास पॉइंट नहीं है तो मैनुअली आप पॉइंट क्रिएट कर सकते हो। एफ फोर में प्रेस करके न्यू में और पॉइंट आईडी चेंज करके ईस्टिंग नॉर्थिंग, हाइट का ज़रूरत नहीं है। बाय द वे मेरे पास पॉइंट है, इसका लिस्ट में जाके वो पॉइंट सिलेक्ट कर लेता हूँ, ये लॉन्ग वन, और इसका हॉरिजॉन्टल डिस्टेंस में दिखा दिया था आपको पेपर में चौदह मीटर, सेम यहाँ पर चौदह मीटर में एंटर किया हूँ। बाय द वे मेरा point number two long long three है, फिर ओके करेंगे, फिर फाइंड करके कंटिन्यू करेंगे। और हॉरिजॉन्टल डिस्टेंस में दिखा दिया था दस मीटर पाँच सौ है।
तो 10 मीटर 500 मैं इंटर किया हूँ। फिर कैलकुलेशन, कैलकुलेशन करेंगे तो आपका इंटरसेक्शन पॉइंट आ गया है। चाहे तो आप प्लॉट में देख सकते हैं, ये एक नंबर पॉइंट है, ये दो नंबर पॉइंट है, ये जो पॉइंट आया है ये इंटरसेक्शन पॉइंट है। आप क्लियरली देख सकते हैं, फर्स्ट पॉइंट, सेकंड पॉइंट और ये इंटरसेक्शन पॉइंट है। चाहे तो आप सेट आउट कर सकते हो, फिर से रिजल्ट में जाएंगे, सेट आउट का ऑप्शन रहेगा। इसका पॉइंट आईडी आप कुछ भी डाल सकते हो, मैं 101 डाल रहा हूँ। फिर सेट आउट में करेंगे या स्टोर कर सकते हैं तो स्टोर कर सकते हैं। पॉइंट टू में क्लिक करेंगे तो यानी पॉइंट आईडी जो दो नंबर है वो भी कर सकते हो, तो मैं पॉइंट वन में करेंगे। बस यही था इस वीडियो में। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगे तो ज़रूर लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दीजिए survey society यूट्यूब चैनल को। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आपका ख्याल रखिए। बाय।